राजनीतिक पार्टी के नेता गलत बयानबाजी ना दें, राजनीतिक पार्टी के नेता गठबंधन में दरार ना डालें, राजनीतिक पार्टी के नेता पार्टियों के बीच के बने रिश्तों को खराब ना करें। ये कहना है समाजवादी पार्टी प्रमुख akhilesh yadav का। दरअसल समाजवादी पार्टी के प्रमुख akhilesh yadav ने हाल ही में एक कार्यक्रम के दौरान समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के बीच हुए गठबंधन पर एक बड़ा बयान दिया है। अपने दर्शकों को बता दें कि खबर निकलकर सामने आई है कि कांग्रेस ने सभी सीटें सपा के लिए दे दी, यानी कि कांग्रेस बाहर से समर्थन समाजवादी पार्टी को करेगी। सीट शेयरिंग को लेकर कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के बीच बहुत ज़्यादा फुटमस देखी जा रही थी और ऐसे में एक कार्यक्रम में जब akhilesh yadav से ये पूछा गया कि आखिरकार क्या वजह है कि कांग्रेस सीटें तो मांग रही थी लेकिन समाजवादी पार्टी सीट देने के लिए तैयार नहीं थी, और यहाँ तक कि कांग्रेस ने ये भी आरोप लगाया कि समाजवादी पार्टी कांग्रेस को उत्तर प्रदेश में कुछ समझ ही नहीं रही है। इसके जवाब में akhilesh yadav ने कहा कि कांग्रेस पार्टी के कुछ नेताओं के बयान इस तरह से सामने आए कि समाजवादी पार्टी कांग्रेस को अलग रखकर चल रही है, यानी कि वो कांग्रेस के साथ गठबंधन तोड़ रही है, कांग्रेस को नीचा दिखा रही है। उन्होंने कहा ऐसा नहीं है, समाजवादी पार्टी कांग्रेस के साथ अभी है और आगे भी रहेगी। इसके साथ ही उन्होंने राहुल गांधी की तारीफ करते हुए कहा कि राहुल गांधी जिस तरीके से मजबूती के साथ डटे हुए हैं और जनता का जिस तरीके से उनकी तरफ रुझान देखने को मिल रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। पहले के राहुल गांधी और अभी के राहुल गांधी में बहुत बड़ा बदलाव देखने को मिला। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि हार जीत लगी रहती है, लेकिन हरियाणा चुनाव के अंदर एक चीज़ देखने को मिली कि भारतीय जनता पार्टी पर जनता ने उतना भरोसा नहीं दिखाया, जबकि कांग्रेस ने बहुत बड़े अंतर से भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दी है। akhilesh yadav ने कहा कि वो चाहते हैं कि विपक्षी पार्टियों का जो गठबंधन है वो ना टूटे, विपक्षी पार्टियां एक साथ मिलकर चलें और राजनीतिक पार्टी के नेता आपस में फुटमस ना करें। आपसी फुटमस से कहीं ना कहीं हालात जो हैं वो ख़राब होते नज़र आते हैं। हालांकि सीधे तौर पर योगी आदित्यनाथ और तमाम नेताओं को लेकर भी बयान akhilesh yadav ने दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि यूपी चुनाव में समाजवादी पार्टी सभी सीटों पर चुनाव जीत रही है और योगी आदित्यनाथ जी को फिर से उत्तर प्रदेश में हार का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि धर्म जाति की राजनीति उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ जी कर रहे हैं और जनता सब जानती है।